Hello everyone, welcome to developing success classes. आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं triangle के बारे में सब कुछ, जो कुछ भी थ्योरम्स या जो कुछ भी triangles के रिजल्ट बन सकते हैं, जो कुछ भी फॉर्मूले बन सकते हैं, इस एक video में हम सारी चीज़ें डिस्कस कर लेंगे विद प्रूफ। तो चलिए शुरुआत करते हैं। triangles क्या होता है उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले हम लोग triangle की बात करें, इसको हिंदी में बोलते हैं हम लोग त्रिभुज, triangle को बोलते हैं त्रिभुज। अगर आप इसके नाम को ही देखेंगे तो triangle, इसका मतलब क्या होता है? अगर मैं इसके नाम से ही इसकी बात करता हूँ, इसके काम की बात करता हूँ, triangle, और इसको हिंदी में बोलते हैं हम लोग त्रिभुज। तो triangle नाम में ही आप देखेंगे triangle यानी कि तीन कोण, तो एक ऐसी आकृति जो तीन कोणों से बनी है, यानी कि three line segment bounded a figure. आप हिंदी में नाम देखोगे त्रिभुज, तीन भुजाओं से घिरी हुई आकृति, three line segment bounded a figure is called triangle. जो आकृति तीन भुजाओं से घिरी है और जिसमें तीन कोण होते हैं उसको हम लोग triangle बोलते हैं। अगर आप ध्यान से देखोगे, जैसे कि मैंने आपके सामने एक triangle बनाया, इसमें आपको कितनी साइड्स दिखाई दे रही हैं? आपने कहा सर तीन साइड, मैंने कहा ए बी सी, इनको नाम दे दिया, तो तीन साइड दिखाई दे रही हैं, ए बी, बी सी और ए सी, तीन भुजाएं हैं इसमें। तो मैं बिल्कुल जीरो से बताऊंगा आपको triangle के बारे में, और जितने भी रिजल्ट बन सकते हैं वो सारी चीज़ें हम लोग इस video में सीखने वाले हैं। क्या सभी लंबाई के साइड से triangle बनाया जा सकता है, किसी भी triangle की पहचान कैसे कर सकते हैं, जो भी थ्योरम्स है सब कुछ हम लोग डिस्कस करेंगे इसमें। तो तीन साइड होती हैं। अगर मैं बात करूं इसमें एंगल भी आपके आपको दिख रहे हैं, तीन एंगल होते हैं। एंगल भी कितने होते हैं? तीन एंगल होते हैं, तीन एंगल होते हैं। और अगर मैं बात करता हूं कि किसी भी triangle में, क्योंकि triangle एक पॉलीगॉन है, एक क्या है पॉलीगॉन मतलब बहुभुज, तीन भुजाओं से बना हुआ एक बहुभुज है। तो इस triangle की बात करते हैं तो इस triangle में तीनों जो एंगल हैं, अगर मैं उनका सम करता हूं, sum of all three angle are equal to 180 degree, तो triangle के तीनों एंगल का जो सम है वो आपको देखने को मिलता है 180 डिग्री, 180 डिग्री। अब आपके मन में आएगा सर ये 180 डिग्री होता क्यों है, ये फिक्स क्यों है, है ना, इसका कोई प्रूफ है? बिल्कुल। अगर मैं आपको इसके प्रूफ के बारे में बात करूं तो आप देखेंगे यहाँ पर मैंने कहा कि मैंने एक लाइन खींची, बीसी के पैरेलल एक लाइन मैंने यहाँ पर ऐसे करके यहाँ पर बना दी, मैंने एक भुजा खींच ली जो कि बीसी के पैरेलल है।
ये 180 डिग्री होता क्यों है ये भी हम लोग जान लेते हैं। मैंने एक भुजा खींच ली जो कि बीसी के पैरेलल है, बीसी पैरेलल मैंने एक साइड खींच ली, एम एन, इसको नाम दे देते हैं एम एन। तो आपको ये पता होना चाहिए, मान के चलिए कि आपका ये एंगल जो बन रहा है बी है, ठीक है, बी एंगल है, तो आपको ये पता होना चाहिए कि अगर कोई दो पैरेलल लाइन है और उसमें अगर ये जो एंगल है वो एंगल इस एंगल के बराबर होता है, अगर ये दोनों लाइन पैरेलल हैं, इसको अल्टरनेट एंगल यानी कि एकांतर कोण बोलते हैं। तो अगर ये एंगल बी है तो सर ये एंगल भी बी होगा, अगर ये साइड पैरेलल खींची है तो ये वाला एंगल तो ए है ही हमारा, और अगर ये एंगल सी है तो ये एंगल भी सी होगा, बराबर होंगे अल्टरनेट एंगल। और आपको एक और बात पता है कि अगर मैं एक सीधी लाइन पर, एक सीधी लाइन पर कितने भी एंगल बनाऊं, उन एंगल का सम हमेशा 180 डिग्री होता है, 180 डिग्री होता है। तो ये एक सीधी लाइन बन रही है और इस पर एंगल हमें दिख रहे हैं A plus B plus C, तो इन तीनों का सम कितना होगा, आपने कहा 180 डिग्री होगा। तो देखो ये A plus B plus C, ये triangle के एंगल भी तो है, इसलिए triangle के एंगल का जो सम है आपका 180 डिग्री होता है। पहला पॉइंट क्लियर हो गया। दूसरा पॉइंट triangle में आता है, अभी हम वो भी बात करेंगे कि triangle कितने टाइप के होते हैं, कौन-कौन से triangle कैसे पहचानते हैं, वो भी बात करने वाले हैं। तो अब दूसरी बात आती है कि triangle की, मैं triangle को जब भी सॉल्व करेंगे आप लोग तो इसको दो पार्ट में बांटा जाता है, बेस्ड ऑन दो मेनली पार्ट इसके बांटे जाते हैं, डिवाइड किए जाते हैं। पहला पार्ट होता है based on, based on side, भुजाओं के आधार पर दो, दो पार्ट्स में पार्टीशन किया गया है। दूसरा टाइप आपका होता है based on, based on angle, कोण के आधार पर। अगर मैं यहाँ पर भुजाओं के आधार पर बात करता हूं, अगर मैं यहाँ पर भुजाओं के आधार पर बात करता हूं तो तीन टाइप के आपको triangle यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तीन टाइप के triangle आपको देखने को मिलते हैं साइड के आधार पर। पहला जो टाइप होता है आपका, जिसको बोलते हैं इक्वालेटरल triangle, इक्वालेटरल triangle, इसको हिंदी में बोलेंगे समबाहु त्रिभुज, समबाहु त्रिभुज, है ना, समबाहु त्रिभुज। दूसरा जो triangle होता है वो होता है आइसोस्केल्स triangle, आइसोस्केल्स triangle, जिसको बोलते हैं समद्विबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज। एंड तीसरा जो एंगल होता है आपका, triangle होता है, वो होता है स्केलन triangle, स्केलन triangle, जिसको हम लोग बोलते हैं विषमबाहु त्रिभुज, अब ये तीनों एंगल्स, तीनों triangles के बारे में समझ लो पहले। इक्विलेटरल triangle यानी कि समबाहु त्रिभुज, तो एक ऐसा त्रिभुज जिसकी तीनों साइड आपकी बराबर होती हैं, जिसकी तीनों साइड आपकी बराबर होती हैं और तीनों एंगल भी बराबर होते हैं, उसको समबाहु त्रिभुज कहते हैं। जैसे मैं अगर यहाँ पर बात करता हूँ, साथ ही साथ एग्जाम्पल समझते चलिए तीनों के। मैंने तीन triangle आपके सामने बनाए, यहाँ पर तीन triangle आपके सामने मैंने यहाँ पर बना दिए ऐसे करके, ठीक है, या ऐसे समझ लो, ऐसे, ठीक है। और तीसरा triangle मैंने बनाया, इसको एक काम करो, हाँ ऐसे और ऐसे, ठीक है। तो मैंने ये तीन triangle बनाए, तो तीनों में पहला था हमारा इस इक्विलेटरल triangle. तो इक्विलेटरल triangle यानी कि समबाहु त्रिभुज, तो जिस त्रिभुज में तीनों साइड इक्वल होती हैं और तीनों एंगल बराबर होते हैं, तीनों एंगल भी बराबर हो, तीनों साइड इक्वल हो, मतलब ये अगर ए है तो ये भी ए ए लेंथ की होगी और ये भी ए लेंथ की होगी, तीनों साइड बराबर है और तीनों एंगल भी इक्वल हों, और एंगल अगर इक्वल होंगे तो तीनों एंगल का जो वैल्यू होगा वो 60 डिग्री होगा, 60 डिग्री होगा, क्योंकि तीनों एंगल का सम होता है 180 डिग्री और तीनों एंगल का सम बराबर है अगर वैल्यू तो 60 60 60 डिग्री आपका हो जाएगा। इसको बोलते हैं इक्विलेटरल triangle, है ना, समबाहु त्रिभुज। अगर दूसरे त्रिभुज की बात करता हूँ आइसोस्केल्स triangle, तो नाम में लिखा है समद्विबाहु, समद्विबाहु इसका मतलब समान दो भुजाएँ, जिस triangle की कोई सी दो साइड बराबर हो, मैंने कहा ये बराबर है और ये बराबर, तीसरी उससे अलग हो, है ना, तो उसको बोलते हैं समद्विबाहु triangle, यानी कि आपका आइसोस्केल्स triangle, आइसोस्केल्स triangle, ठीक है। जो दो भुजाएँ बराबर है तो वो दो एंगल, उससे बनने वाले दो एंगल भी आपके बराबर होंगे, ये थीटा है तो ये भी थीटा होगा। तीसरा जो triangle है आपका वो होता है स्केलन triangle, यानी कि विषम बाहु त्रिभुज। इसमें क्या होता है, जिस triangle की तीनों भुजाओं की लेंथ अलग-अलग होती है, तीनों साइड की लेंथ अलग-अलग होती है, उसको बोलते हैं विषमबाहु त्रिभुज, यानी कि स्केलन triangle, ठीक है। तो तीनों एंगल भी यहाँ पर बराबर बराबर अलग-अलग होंगे, तो तीनों आपको साइड के अकॉर्डिंग समझ में आ गए होंगे। अब बात करते हैं बेस्ड ऑन एंगल की। बेस्ड ऑन एंगल कितने triangle होते हैं, तो पहला triangle होता है आपका acute angle triangle, acute angle triangle. दूसरा और सबसे इंपॉर्टेंट triangle होता है right angle triangle, right angle triangle. और तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट triangle होता है आपका यहाँ पर ऑब्ट्यूस एंगल triangle, ठीक है, अब एक्यूट एंगल triangle क्या होता है? तो जिस triangle में तीनों ही एंगल जीरो नब्बे डिग्री से छोटे हों उसको कहते हैं एक्यूट एंगल triangle. और जिस triangle में कोई सा भी एक एंगल 90 डिग्री का होगा उसको बोलेंगे राइट एंगल triangle. जिसमें तीनों 90 डिग्री से छोटे होंगे उसको बोलेंगे एक्यूट। और जिसमें कोई भी एक एंगल 90 डिग्री से बड़ा होगा उसको बोलेंगे ऑब्ट्यूस एंगल triangle, अधिक कोण त्रिभुज। तो त्रिभुज के कुछ टाइप्स होते हैं। अब बात आती है कि सर टाइप तो समझ में आ गए, क्या हम किसी भी तीन साइड को लेकर triangle बना सकते हैं? नहीं। तो किसी भी तीन साइड को लेकर नहीं बना सकते। मैंने कहा एक मैंने साइड ली दो सेंटीमीटर की, एक ले ली बीस सेंटीमीटर की और एक ली मैंने आठ सेंटीमीटर की, तो ये triangle बन ही नहीं पाएगा। तो सर कैसे पता लगेगा कि तीन साइड अगर मेरे पास है तो उससे triangle बन सकता है या नहीं? ये डायरेक्टली क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, तो आइए उसको भी समझ लेते हैं। तो अगर मैं कोई triangle ले रहा हूँ, कोई भी triangle हो, एनी triangle, कोई triangle अगर मैं ले रहा हूँ और मैंने इसकी साइड मान ली कि तीनों ए बी सी अलग अलग है, ठीक है, कोई भी triangle हो, चाहे वो इक्विलेटरल हो, स्केलन हो, आपका आइसोस्केल्स हो, एक्यूट एंगल triangle हो, जो भी triangle हो, अगर कब इन तीनों साइडों से बनना पॉसिबल होता है triangle, अगर मुझे तीन साइड दी है और मुझे चेक करना है कि बनना पॉसिबल है कि नहीं, तो मुझे क्या चेक करना होगा कि दो सबसे बड़ी साइड, दो सब, दो कोई सी भी भुजा, एनी टू साइड, अगर मैं दो साइड को ले लूं, एनी टू साइड, कोई सी भी दो साइड ले लूं, हमेशा उनका सम तीसरी साइड से बड़ा होना चाहिए। समझ में आया? अगर किसी तीन साइड से मुझे चेक करना है कि इन तीन भुजाओं से triangle बन सकता है या नहीं, तो मुझे कैसे चेक करना है कि भाई इन तीनों में से कोई सी दो भुजाओं को जोड़ के उसका जो सम आएगा, योगफल आएगा, वो तीसरी से हमेशा बड़ा आना चाहिए। जैसे कि ए और बी है तो बड़ा आएगा सी से, बी और सी ले लूँ तो वो बड़ा आएगा बेटा आपका ए से, या सी और ए ले लूँ तो वो हमेशा बड़ा आएगा बी से। अगर ऐसा है तो ही triangle बन पाएगा, अदरवाइज triangle नहीं बन पाएगा, अदरवाइज triangle नहीं बन पाएगा। जैसे मैं कह दूं दस, पाँच और दो, क्या इससे triangle बन सकता है? तो आप देखो दस और पाँच पंद्रह इससे बड़ा है बन जाएगा, दस और दो बारह इससे बड़ा है पाँच से बन जाएगा। लेकिन अगर मैं इन दोनों को लेता हूं तो पाँच और दो सात, दस से छोटा हो रहा है, यानी कि ये triangle इनसे नहीं बन सकता, क्योंकि मैंने कहा कोई सी भी दो साइड लेकर, एनी टू साइड, कोई सी भी दो साइड लेकर उनका सम करूंगा तो तीसरी से हमेशा हर कंडीशन में बढ़ाना चाहिए तब बनेगा। दो कंडीशन में तो आ रहा है, तीसरी में नहीं आ रहा, तो यानी कि इससे triangle नहीं बन सकता। ठीक है, चलिए तीनों कंडीशन में आना चाहिए।
तभी किसी triangle को बना सकते हैं। अगर मैं डिफरेंस की बात करूं तो इसी को हम ऐसे बोल सकते हैं, कोई सी भी दो साइड का डिफरेंस तीसरे से छोटा होना चाहिए, कोई सी भी दो साइड का डिफरेंस तीसरी से छोटा होना चाहिए, तब आपका कहीं जाके triangle बन पाएगा, अदरवाइज नहीं बन पाएगा। तो आप डिफरेंस भी चेक कर सकते हो, सम करके भी चेक कर सकते हो कि भाई तीन भुजा मेरे पास है, क्या मैं इससे triangle बना सकता हूँ। आपको ऐसे क्वेश्चन दे देता है कि निम्नलिखित साइड ऑप्शंस में से बताइए कि इनमें से कौन से ऑप्शन से एक triangle बन सकता है, तो आपको तीन साइड दे देगा चार ऑप्शन में, आपको ऐसे चेक कर लेना है या ऐसे चेक कर लेना है, तीनों से पता लग जाएगा, है ना। दो साइड का सम तीसरी से हमेशा बड़ा होगा, दो साइड का डिफरेंस तीसरी से हमेशा छोटा होगा, तभी triangle बनेगा। पहली बात समझ में आ गई कि triangle कब बन सकता है। अब दूसरा पॉइंट यहाँ पूछता है कि triangle को पहचानेंगे कैसे, triangle को पहचानेंगे कैसे। अगर मुझे साइड दे दे, जैसे मैं आपसे कहूं यहाँ पर कि ये कौन सा triangle है, तो आप देखते ही पहचान लोगे कि तीनों साइड इक्वल है, और तीनों साइड इक्वल है यानी कि इक्वल लेटरल triangle होगा, समबाहु त्रिभुज, आराम से बता दोगे। अगर मैं कहूं सर ये कौन सा triangle है, तो यहाँ दो साइड इक्वल है एक अलग है, तो आप कह दोगे सर आइसोस्केल्स triangle है। तीनों साइड की लेंथ अलग अलग है, तो आप कह दोगे सर यहाँ पर आपका स्केलन triangle है। लेकिन अगर मैं इन्हीं साइड को देकर आपसे पूछूं, नहीं मुझे बताइए कि इसके आधार पर ये कौन सा triangle है, एंगल के आधार पर, तो आप कह दोगे एक्यूट एंगल triangle है। एंगल क्योंकि इसमें साइड बराबर है तो मुझे एंगल पता रहता है साठ साठ डिग्री का है। लेकिन मैं इसमें कह दूं कि बताओ भाई कि ये कौन सा triangle है एंगल के आधार पर, बेस्ड ऑन एंगल, तो आप कहोगे सर ये नहीं पता लगा पाएगा क्योंकि इसमें मुझे एंगल नहीं पता, ना ही मुझे इसमें पता लग पाएगा क्योंकि इसमें एंगल नहीं पता, बेस्ड ऑन एंगल नहीं पता लग पाएगा। लेकिन हम साइड के बिहाफ पर रेस्पेक्ट में हम एंगल के बेस पर आप triangle बता सकते हो। जैसे कि आप इसको बता सकते हो कि ये एक्यूट एंगल triangle है, ऑब्ट्यूस है या राइट है, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो कैसे चेक करेंगे इसको, आइए देख लेते हैं। इससे डायरेक्टली आपसे क्वेश्चन बनता है, तो कैसे चेक करेंगे ध्यान से देखना। मैंने कोई भी triangle बनाया, कोई भी triangle है, है ना, जिसकी साइड मैंने ले ली, कोई भी triangle है जिसकी साइड मैंने ले ली भुजा A B C, A B C, और मैं यहाँ ये मान के चल रहा हूं कि ए और बी दोनों से बड़ा है सी, मतलब कोई एक साइड जो है दोनों से बड़ा है, कोई एक साइड क्या है दोनों से बड़ा है, ठीक है, दोनों से बड़ा है, समझ रहे हो, ठीक है। अच्छा सर समझ गए हम बात को, कोई एक साइड दोनों से बड़ा है, ओके। तो आप ऐसे समझिए कि सी सबसे बड़ी है और ए और बी छोटी है। तो जब किसी एंगल में ऐसा हो रहा हो कि दो छोटी साइड का, कोई सी दो साइड नहीं, एनी टू साइड नहीं, दो छोटी वाली साइड का स्क्वायर का सम अगर बड़ा है तीसरी साइड के स्क्वायर के स्क्वायर से, तो वो बनेगा आपका acute angle triangle, acute angle triangle. पहचान सकते हो, साइड दे रहा हो तो आप पहचान सकते हो कौन सा ट्रायंगल बनेगा। दूसरा, दो छोटी साइड का सम अगर छोटा है इकलौती तीसरी साइड, तीसरी सबसे बड़ी साइड के स्क्वायर से, तो इसका मतलब होगा ये बनेगा ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल, यानी कि अधिक कोण त्रिभुज। लेकिन अगर मैं कहूं कि दो छोटी साइड के स्क्वायर का सम अगर बराबर है तीसरी साइड के स्क्वायर से, तीसरी सबसे बड़ी साइड के स्क्वायर से, क्योंकि मैंने इसको बड़ा माना है, तो इसका मतलब ये बनता है right angle triangle, right angle triangle. क्योंकि तभी तो आप इसको बोलते हो ना, इसको क्या बोलते हैं हम, पाइथागोरस ट्रिपलेट, इसी को तो बोलते हैं पाइथागोरस थ्योरम। समझ में आया? पहचान लोगे, पहचान लोगे। जैसे मैंने कहा कि मेरे पास एक ट्रायंगल है जिसकी साइड है थ्री फोर फाइव, मुझे बताना है कि ये कौन सा ट्रायंगल है। आप कहेंगे सर स्केलन है, नहीं अरे बाबा स्केलन नहीं, मुझे एंगल के आधार पर बताना है। तो आप क्या करोगे, दो छोटी साइड का सम करोगे स्क्वायर का, तीसरी साइड का सबसे बड़ी साइड का स्क्वायर का स्क्वायर करोगे, ये नाइन आया, सिक्सटीन आया, ये ट्वेंटी फाइव आया, इसको जोड़ा ट्वेंटी फाइव आया, इसको जोड़ा ट्वेंटी फाइव, तो ये क्या आ गया, बराबर आ गया। तो दो छोटी साइड के स्क्वायर का सम तीसरी बड़ी साइड का स्क्वायर के बराबर है, तो ये राइट एंगल ट्रायंगल होगा। समझ में आया? अब सर इसको याद कैसे रखेंगे, तो ऐसे समझो कि बराबर है तो, तो आपको याद रहेगा क्योंकि पाइथागोरस थ्योरम होती है, है ना, सबसे बड़ी साइड हाइपोटेनस होती है, लेकिन इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं बच्चे। तो ऐसे समझो कि एक इकलौती साइड दो साइड के स्क्वायर के सम से बड़ी हो रही है, तो इकलौती साइड जब होगी बड़ी, जब सबसे बड़ी साइड होगी वो triangles में, और सबसे बड़ी साइड का मतलब बड़ा एंगल बनेगा, बड़ा एंगल का मतलब होगा ऑब्ट्यूस एंगल, क्योंकि 90 डिग्री से बड़ा होता है। यहां समझो कि दो साइड है आपकी और तीसरी साइड का स्क्वायर उससे छोटा हो रहा है, इसका मतलब यहां पर बनेगा आपका छोटा एंगल, एक्यूट एंगल ट्रायंगल बनेगा। तो आप साइड के आधार पर आप एंगल के बेस क्वेश्चन बता सकते हैं कि कौन सा ट्रायंगल आपका बन रहा है। ये बात आपको समझ में आ गई, ये बात आपको समझ में आ गई, ठीक है। तो हमने बिल्कुल बेसिक से शुरू किया है, हमने ट्रायंगल को समझा कि ट्रायंगल में क्या-क्या होता है, ये 180 डिग्री क्यों होता है इसको समझा, ट्रायंगल के टाइप कौन-कौन से होते हैं इनके बारे में समझा, कैसे पहचानते हैं, ट्रायंगल किन-किन भुजाओं से बन सकता है ये कैसे पहचानते हैं ये बता दिया मैंने आपको, ठीक है। फिर मैंने आपको बताया कि ट्रायंगल में हम भुजाएं दी हों, साइड्स दी हों और हमें एंगल के बेस पर, आधार पर बताना है कौन सा ट्रायंगल है, तो कैसे पता लगाएंगे, ठीक है सर। अब बात करते हैं यहाँ पर पाइथागोरस ट्रिपलेट की। अच्छा, दो चीजों की और बात कर लो।
दो चीजें और बात कर लेते हैं triangle में, एक बेसिक बात कर लेते हैं कि triangle है कोई भी और मुझसे एक वर्ड यूज होता है पेरीमीटर। पेरीमीटर, पेरीमीटर का मतलब होता है बेटा परिमाप। तो वैसे मैं अगर बात करूं परिमाप की, किसी भी पॉलीगॉन का पेरीमीटर, परिमाप, परिमाप बोलते हैं परिधि को, या आ, और जितनी ये जैसे कि तार है ना, मेरे पास एक लंबा तार है, इसको triangle के रूप में रखना है ऐसे करके, तो जो इस तार की लंबाई होगी वही इस आकृति की सभी भुजाओं की लंबाई होगी, इसको ही लंबाई के जोड़ को ही पेरीमीटर बोलते हैं, है ना। तो किसी भी पॉलीगॉन का जो पेरीमीटर होता है वो होता है ऑल साइड सम, सभी भुजाओं का योगफल। आप कह सकते हैं ऑल साइड सम, सभी भुजाओं का योगफल। यानी कि यहाँ पर अगर आपको ए बी सी दे रहा है तो आप कह सकते हो जो पेरीमीटर होगा A plus B plus C होगा। ठीक है, समझ में आया पेरीमीटर क्या होता है, परिमाप। लेकिन अगर मैं एंगल, इसके एरिया की बात करता हूँ, एरिया की, triangle का पेरीमीटर सब पे काम करेगा ये, कोई सा भी triangle हो, है ना, ऑल साइड्स हो। लेकिन मैं अगर एरिया की बात करता हूँ तो एरिया हमें समझना पड़ेगा, ध्यान से देखो। तो पेरीमीटर आप यहाँ पर देख सकते हैं कि तीनों भुजाओं का सम कर दो, चाहे वो कोई सा triangle हो, कोई सा भी triangle हो, आपका पेरीमीटर निकल आएगा। अगर मैं एरिया की बात करता हूँ तो ऐसे समझिए, यहाँ पर मैंने दो चीज़ें आपको दी हैं कि जिस triangle में आपको हाइट दे रहा है और बेस दे रहा है, हाइट दे रहा है और बेस दे रहा है, चाहे वो कोई सा भी triangle हो, हाइट पता है मुझे और बेस पता है, तो उस triangle का जो एरिया होगा वो होगा one upon two height into base. ठीक है, one upon two height into base. और आप देखोगे राइट एंगल triangle में भी मुझे हाइट पता होती है, ये परपेंडिकुलर होता है और परपेंडिकुलर मतलब 90 डिग्री का एंगल बनाता है, तो ये हाइट होती है, ये बेस होता है इसका। तो इसका भी एरिया आपने देखा होगा, तभी तो बोलते हैं one upon two height into base. तो अगर किसी भी triangle में मुझे हाइट पता है और उसका जिस हाइट पर वो डाला गया है उसको कहते हैं बेस, वो पता है, तो मैं उसका एरिया निकालूंगा one upon two height into base. या मुझे ये पता लग जाए कि वो राइट एंगल triangle है, क्योंकि राइट एंगल triangle में नब्बे डिग्री का कोण बनता है, नाइन्टी डिग्री का एंगल बनने का मतलब हाइट गिराई जा रही है, तो उसमें भी मैं कहूँगा कि उसका area one upon two height into base होगा। ठीक है, लेकिन जिस triangle में मुझे हाइट नहीं पता, केवल तीनों साइड दी गई हैं, तीनों भुजाएं दी गई हैं, तो मैं पहले पता करूंगा क्या वो राइट एंगल triangle तो नहीं है, तीनों साइड से पता करना कैसे है वो मैं बताऊंगा। कि पता कर लो ट्रिपल एक्स से, पाइथागोरस थ्योरम से, अगर वो राइट एंगल triangle है तो, तो आप यही फॉर्मूला लगा दोगे one upon two height into base. लेकिन अगर वो राइट एंगल triangle नहीं है तो आपके पास फॉर्मूला बचता है हेरॉन्स फॉर्मूला, तीनों भुजाएं दी गई हों। हेरॉन्स फॉर्मूला क्या होता है, कि पहले सेमी पेरीमीटर निकालो, अर्ध परिमाप, परिमाप कैसे कहते हैं, तीनों भुजाओं का सम, और आधा परिमाप मतलब दो का भाग दे दो, ये आएगा एस का मान। और फिर ये फॉर्मूला होता है रूट में S S minus A S minus B S minus C, ये आपका हेरोन्स फॉर्मूले से एरिया निकल आता है। अगर आपको हाइट नहीं पता, कोई एंगल नहीं पता, तो आपका यहाँ पर निकाल सकते हो। ठीक है सर, तो एक तो ये पता चल गया ये। अगर आपको इक्विलेटरल ट्रायंगल ये पता है कि ये ट्रायंगल है इक्विलेटरल है जिसकी तीनों भुजाएं बराबर हैं, तो आप डायरेक्टली उसका एरिया निकाल सकते हो, root three by four, root three by four side का स्क्वायर। इसमें कुछ मेहनत नहीं करनी, ये आपको याद रखना है। इक्विलेटरल ट्रायंगल समबाहु त्रिभुज की बात हो रही है। समबाहु त्रिभुज की हाइट भी डायरेक्टली आपसे एग्जाम में पूछ ली जाती है या इसके बेस पर डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेता है, वो आपको याद रखनी है। इसकी हाइट अगर आपको निकालोगे तो हाइट क्या निकल के आएगी, root three by two into side. सबके प्रूफ होते हैं अपने अपने, है ना। Root three by two into side, ये हाइट होती है इक्विलेटरल ट्रायंगल की। अब समझिए यहाँ पर अगर कोई ट्रायंगल, अगर कोई ट्रायंगल बना है, इसमें मुझे ना तो कोई आपको ये पता चल रहा कि हाइट क्या है, ना ही बेस पता चल रहा, कोई सी भी दो साइड दे दी और उसके बीच में कोई एंगल दे दिया और इसका एरिया पूछ लिया आपसे, तो ना तो मुझे तीनों साइड पता, क्योंकि तीनों साइड पता होती मैं हेरोन्स फॉर्मूला लगा देता, ना मुझे इसमें हाइट पता, हाइट पता होती तो one upon two height into base लगा देता, कुछ भी नहीं पता चल रहा इसमें, लेकिन दो साइड दी है जिसके बीच का एक एंगल दे दिया, तो एरिया निकालने के लिए डायरेक्ट तरीका है one upon two product of side, यानी कि दोनों साइड का मल्टीप्लाई इनटू साइन थीटा, यहां से आप डायरेक्टली एरिया निकाल सकते हो। ये एक ट्रायंगल के एरिया का एक और फॉर्मूला होता है, राइट। ये ट्रायंगल के एरिया का एक और फॉर्मूला है। जैसे आपको यहाँ पर मैं एक एग्जांपल से समझाऊं, दो साइड उसके बाद में एक एंगल दे रहा है, तो one upon two product of side into sine theta, है ना, यहाँ पर वैल्यू रख के आप कर सकते हो। ठीक है, चलिए समझ में आया कि नहीं आया? ट्रायंगल का एरिया वगैरह निकालना आपको क्लियर हो गया। तो आप किसी भी ट्रायंगल का एरिया निकाल सकते हो, किसी भी ट्रायंगल का पेरीमीटर निकाल सकते हो आराम से, है ना। अगर हाइट दी गई होगी तो one upon two height into base, right angle triangle होगा तो one upon two height into base, वही फॉर्मूला रहेगा। जब तीनों साइड दी गई हो और वो राइट एंगल ट्रायंगल भी नहीं बन रहा हो, मतलब उसमें मुझे हाइट नहीं पता चल रही हो, तो आपका हेरोन्स फॉर्मूला लगा दोगे। एंगल दिया गया हो तो और दो साइड दी गई हो उससे बनने वाली, तो one upon two product of side into sine theta लगा दोगे। और इसके साथ ही अगर आपको इक्वलेटरल ट्रायंगल दिया हो तो root three by four into side का स्क्वायर लगा दोगे, तो एरिया यहाँ तक आपसे पूछेगा। लेकिन सर अगर मुझे तीन भुजाएं दी गई हैं किसी ट्रायंगल की, तीन साइड दी गई हैं ए बी सी, है ना, ऐसे करके, मुझे अगर इसका एरिया निकालना है तो मेरे माइंड में पहला चीज आती है हेरोन्स फॉर्मूला, लेकिन मैं अगर ये पता लगा लूं कि क्या ये राइट एंगल triangle तो नहीं है, क्योंकि अगर राइट एंगल triangle अगर ये निकला तो मैं डायरेक्टली हेरोन्स फॉर्मूला कैलकुलेट के पड़ता है, तो मैं डायरेक्टली ये लगा दूंगा one upon two height into base. लेकिन पता कैसे चलेगा कि ये राइट एंगल triangle बनाएंगी कि नहीं बनाएंगी? तो मैंने अभी आपको सिखाया था ना, दो छोटी भुजाओं का स्क्वायर करो, ऐड करो, बड़ी भुजा का स्क्वायर करो, अगर ये दोनों बराबर आ जाता है तो इसका मतलब वो राइट एंगल triangle बनाता है। सिखाया था कि नहीं सिखाया था? तो चेक कर लेना जरूर, अगर तीनों साइड दे रहा है, अगर ऐसा हो रहा है तो आपका राइट एंगल triangle होगा, और इसको ही हम पाइथागोरस थ्योरम बोलते हैं। राइट एंगल triangle पर फॉलो करती है। जैसे मैंने यहाँ पर कहा आपसे ये 90 डिग्री का एंगल है राइट एंगल triangle, और क्योंकि किसी भी triangle में आपको ये बात और ध्यान रखनी है, सबसे बड़े एंगल के सामने की साइड ही सबसे बड़ी होती है, और राइट एंगल triangle में सबसे बड़ा एंगल होता है 90 डिग्री का, तो इसके सामने की साइड सबसे बड़ी होगी, और सबसे बड़ी साइड आपको हाइपोटेनस बोला जाता है, एच फॉर हाइपोटेनस। बहुत से बच्चे इसको हाइट समझ लेते हैं, हाइपोटेनस, इसको हिंदी में कर्ण बोलते हैं, ठीक है। इस, इस भुजा को, इस भुजा को बोला जाता है परपेंडिकुलर, और इसको बोला जाता है जिस पे एंगल बन रहा है बेस। तो पाइथागोरस थ्योरम क्या कहती है कि हाइपोटेनस का जो स्क्वायर है वो हमेशा बराबर होता है परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस का बेस का स्क्वायर। ये यहीं से तो आता है, देखो यहाँ पर दो छोटी भुजाओं का स्क्वायर का सम बराबर होगा बड़ी भुजा के स्क्वायर के, राइट। तो ये यहीं से तो आता है। आई, I think आपको समझ में आ गया होगा पाइथागोरस थ्योरम कहाँ से आपकी आई है, ठीक है। क्या हमें तीनों साइड देकर चेक करना है? क्या बार बार चेक करना पड़ेगा कि कोई और तरीका है? नहीं, एक और तरीका है। अगर आप triangles की कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिपलेट होती हैं उनको दिमाग में रख सकते हो, तो आप डायरेक्ट पता लगा लोगे कि ये राइट एंगल triangle है। जैसे कि कुछ गिनी चुनी ट्रिपलेट आपको बता दे रहा हूँ जो बहुत ज़्यादा यूज होती है, जैसे कि थ्री फोर फाइव। तो थ्री फोर फाइव आपको साइड दिखाई दे triangle की, तो इसका मतलब आप हेरोन्स फॉर्मूला मत लगाना एरिया के लिए, ये एक राइट एंगल triangle बनाएंगी, तो आप one upon two height into base लगा के भी निकाल सकोगे। कैसे पता लगा? जो तरीका मैं मैंने रख के चेक करूंगा इसमें या इसमें आपका ये फॉलो कर जाएगा, लेकिन आपको ये डायरेक्ट पता होनी चाहिए थ्री फोर फाइव। इससे बहुत सारे सवाल बनते हैं। इसका मैं डबल भी कर दूं, किसी भी ट्रिपलेट जो पाइथागोरस थ्योरम को फॉलो कर रही है वो राइट एंगल triangle बनाएगी, और अगर उस ट्रिपलेट को मैं कितना भी मल्टीपल कर दूं, टाइम्स कर दूं या कितने का भी डिवाइड कर दूं पूरी ट्रिपलेट में, तो भी वो राइट एंगल triangle बनाएगी, पाइथागोरस थ्योरम होगी। जैसे मैं इसको डबल करूं, ये इंपॉर्टेंट आपकी ट्रिपलेट है, अब इसका डबल कर दूं सिक्स एट टेन, इसका थ्री टाइम कर दूं नाइन ट्वेल्व फिफ्टीन, इसका फोर टाइम कर दूं, ट्वेल्व सिक्सटीन, फोर टाइम किया ना, फोर फाइव या ट्वेंटी, फाइव टाइम कर दूं फिफ्टीन, तो भी आपका ये ट्रिपलेट बनाएगी, मतलब कितनी भी गुना कर दो बनेगी। एक और बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिपलेट आपकी फाइव ट्वेल्व थर्टीन, तो इसका भी आपका राइट एंगल ट्रायंगल बनता है। आप देखो चेक करो, पांच का स्क्वायर, दो छोटी भुजाओं का स्क्वायर का सम बराबर होना चाहिए बड़ी भुजा के स्क्वायर से, तो ये पच्चीस होगा, ये एक सौ चौवालीस होगा, ये वन सिक्सटी नाइन होगा, तो जोड़ोगे तो वन सिक्सटी नाइन बराबर वन सिक्सटी नाइन आएगा, यस एंड नो, ठीक है, तो बराबर है कि नहीं, तो ये भी एक ट्रिपलेट है। अब इसका दुगना करूंगा तो आएगा दस छब्बीस चौबीस छब्बीस, वो भी ट्रिपलेट होगी, ठीक है। बहुत सारी ट्रिपलेट होती हैं, जैसे कि बीस सॉरी बीस इक्कीस, बीस इक्कीस उनतीस, है ना, इन दोनों का स्क्वायर करूंगा, सम इसके बराबर आएगा, ये भी ट्रिपलेट होती है। सेवन ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव, ये भी ट्रिपलेट होती है। ये आपके माइंड में अगर सेव है तो डायरेक्टली सवाल को ब्रेक कर सकते हो, क्योंकि ये साइड दे दी तो आपको हेरोन्स फॉर्मूला लगाओगे कैलकुलेटिव हो जाएगा, लेकिन आपको पता है कि ये साइड राइट एंगल बनाएंगी तो आप directly one upon two height into base लगा दोगे। बड़ी वाली साइड को नहीं लेते क्योंकि वो हाइपोटेनस होती है, कर्ण होती है। हाइट और बेस इन दोनों में से कोई भी ले लो, गुणा करना है, है ना, तो आपका निकल आता है। तो आप समझ गए होंगे कैसे आपको चेक करना है। Is that clear और नॉट? इतनी बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई बताइए, इतनी बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई बताइए, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, ठीक है। तो जैसे मैं आपको एक, एक क्वेश्चन देता हूं आपको, उसके बाद हम लोग बात करते हैं। एक एग्जांपल से समझा देता हूं इस चीज को कि आपको ये साइड दे रहा है कि एक ट्रायंगल, ट्रायंगुलर आपका फील्ड है जिसका साइड दे रहा है तीन सौ साठ, चार सौ अस्सी और छह सौ। अब आपको इसका एरिया चाहिए किसी भी वे में, आप ऐसा समझो इसका एरिया चाहिए, है ना, क्योंकि इसका एरिया है एक स्क्वायर के एरिया के बराबर है स्क्वायर की साइड, तो आपको इसका एरिया चाहिए। अब मुझे अगर ये पता नहीं है कि ये राइट एंगल ट्रायंगल बनाएंगी या नहीं बनाएंगी, मैं डायरेक्टली हेरोन्स फॉर्मूला लगाऊंगा तो थोड़ा लेंथी हो जाएगा, तो मैं पहले पता करूंगा। तो पता करने के लिए आप देखो मैंने ये साइड लिखी तीन सौ साठ, चार सौ अस्सी, छह सौ। मैंने कहा कोई ट्रिपलेट होगी तो उसके कितना भी कभी डिवाइड कर दो या मल्टीप्लाई कर दो, वो ट्रिपलेट ही रहेगी। आपने कहा कर दो सर, जीरो जीरो खत्म, बारह से तीन बार, बारह से चार बार, बारह से पांच बार, तो तीन चार पांच अभी बताया था ना ये राइट एंगल ट्रायंगल बनाता है, तो मुझे पता लग गया कि ये तीनों के तीनों साइड राइट एंगल ट्रायंगल बना रही हैं। तो मैं अब एरिया हेरोन्स वाला नहीं लगाऊंगा, फिर मैं एरिया लगाऊंगा directly one upon two height into base. सबसे बड़ी भुजा होती है हाइपोटेनस, इसको छोड़ दो, बाकी दोनों हाइपोटेनस हाइट एंड बेस होता है।
और आपको बोला गया है इस क्वेश्चन में कि इसका एरिया जो है स्क्वायर के एरिया के बराबर है। स्क्वायर का एरिया होता है भुजा का स्क्वायर, साइड का स्क्वायर, कर दो तो वर्ग की भुजा पूछा है, बस आप सॉल्व कर दोगे आपको यहाँ पर ए का मान आ जाएगा, राइट। मेरा मकसद था इस सवाल के माध्यम से आपको समझाना कि कैसे ट्रिपलेट का यूज कर सकते हो। तो आई होप जो बातें मैंने आज बताई हैं आपको वो समझ में आई होंगी। एक और चीज़ लास्ट समझ लो, यहाँ पर लास्ट चीज़ और समझ लीजिए। triangles में बहुत ज़्यादा यूज होता है सिमिलरिटी। सिमिलरिटी कैसे यूज करते हैं, सिमिलरिटी होती क्या है? तो जब आपको दो triangles दिए गए हैं, उन triangles में कोई से भी दो एंगल आपस में बराबर हो जाए तो तीसरा ऑब्वियसली तीसरा एंगल अपने आप बराबर हो जाएगा। तो क्या ये भी कह सकते हो कि किसी triangle में कोई से दो एंगल बराबर हों तो वो दोनों triangle आपस में सिमिलर होते हैं, सिमिलरिटी का साइन होता है। और सिमिलरिटी का मतलब होता है कि उस दोनों triangles के जो रेशियो हैं वो बराबर होंगे। जैसे कोई सी भी साइड ले लो, जैसे कि एंगल थ्री के सामने यहाँ पर ए बी है तो यहाँ पर एंगल थ्री के सामने बी ई डी होगा, तो A B upon E D. यहाँ पर एंगल टू के सामने ए सी है, यहाँ टू के सामने कौन सी साइड है आपने कहा डी एफ, तो ए सी अपॉन डी एफ या एफ डी। यहाँ पर वन के सामने बी सी है और यहाँ पर वन के सामने ई एफ है, तो B C upon E F, इनका रेशियो क्या होगा बराबर। यही नहीं, इन तीनों के पेरीमीटर, इन triangle के पेरीमीटर, पेरीमीटर मतलब ऑल साइड सम, ये भी बराबर होगा। इनकी मीडियंस, इन पर डाली जाने वाली मीडियंस का रेशियो भी बराबर होगा, परपेंडिकुलर का रेशियो भी बराबर होगा, एल्टीट्यूड का रेशियो भी बराबर होगा, सब कुछ बराबर होगा। ठीक है, रेशियो सर एरिया का नहीं होगा। हाँ, अगर आपको एरिया का लेना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये एरिया नहीं एल्टीट्यूड है, ध्यान रखना, एल्टीट्यूड यानी कि जिसको हाइट बोलते हैं, है ना, हाइट बोलते हैं। एरिया के लिए, क्योंकि एरिया की यूनिट होती है स्क्वायर में, तो अगर आप इसमें एरिया को इंक्लूड करते हैं तो इन सब पर स्क्वायर लग जाएगा, क्योंकि एरिया की जो यूनिट है वो स्क्वायर में होती है, इन सब पर स्क्वायर लग जाएगा, स्क्वायर लगा देना बस एरिया। तो ये कहते हैं सिमिलरिटी का रूल। ठीक है, तो अब triangle के बारे में आपको कभी भी कोई दिक्कत नहीं होगी। मैंने बिल्कुल बेसिक चीजें बताई हैं। देखो triangle अपार है, क्वेश्चंस के माध्यम से समझो कि बहुत बड़ा फील्ड है, पार्ट है इसका, लेकिन बहुत सारे बच्चों को जो चाहिए वो मिल नहीं पाता। चाहे आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, बेसिक चाहिए वो नहीं मिल पाता। तो मैं इस सीरीज के माध्यम से आपको triangle का, क्वाड्रिलेटरल्स का, सर्कल का, आपको इनको बेसिक लेकर आऊंगा। तो जैसे हमने आज किया है triangles का बेसिक समझा है, triangle क्या होता है, कहाँ से शुरू होता है, क्यों 180 डिग्री एंगल होता है, वहां से शुरू किया। triangles कब बन सकता है, कितने टाइप के होते हैं, है ना, ये सारी चीजें की। triangle कब बन सकता है, कब नहीं बन सकता, ये बताया आपको मैंने। triangles को पहचानना कैसे है एंगल के आधार पर, ये बताया मैंने आप लोगों को। triangle का पेरीमीटर सभी triangle का एक ही फॉर्मूले से कैसे निकाल सकते हो। triangles के एरिया के बारे में बात करी, सभी triangles का अलग अलग कितने फॉर्मूले एरिया के होते हैं, one upon two height into base, Heron's formula, है ना, इक्विलेटरल triangle का एरिया, है ना। और राइट एंगल triangle का एरिया का फॉर्मूला, एंगल दिया गया हो, दो साइड दी गई हो तो एरिया, सब कुछ बताया। फिर मैंने बताया कि भाई राइट एंगल triangle है तो पाइथागोरस थ्योरम कैसे काम करती है, सारी चीजें। तो आई थिंक triangle का पूरा बेस और कुछ ट्रिपलेट भी मैंने आपको बताई, एक क्वेश्चन एग्जाम्पल के लिए करा दिया, समझ में आ गया होगा। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you, bye bye, take care, thank you.